Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज Sports Training का लास्ट टॉपिक है, यानी Components Of Sports Training का लास्ट टॉपिक है, जो कोऑर्डिनेशन के बारे में आज बताने जा रही हूँ। दोस्तों, Components Of Sports Training में एक पांच सबसे महत्वपूर्ण इवेंट्स आते हैं, सबसे महत्वपूर्ण बातें आती हैं Sports Training के कंपोनेंट्स में, Strength, Endurance, Flexibility, Speed and Coordination. इन पांचों टॉपिक्स में से मैंने इस Strength, Endurance, Flexibility and Speed के बारे में बता चुकी हूँ। ये आपका sport training, Components Of Sports Training के छठवां पार्ट है, जो Components Of Sports Training के में क्या आवश्यकता होती है, पांच चीज़ें, वो लास्ट वीडियो है। दोस्तों, अन्य सभी टॉपिक्स को देखने के लिए चैनल के Components Of Sports Training की प्लेलिस्ट में जाकर के उस वीडियो को वॉच कर सकते हैं। दोस्तों, चलिए जानते हैं Coordination Ability होता क्या है। Coordination Ability यानी कि समन्वय योग्यता, यानी कि कैसे हम किसी चीज़ में सामंजस्य स्थापित करें, कैसे हम उसको समन्वय स्थापित करें। जैसे दोस्तों, पहले इसी चीज़ को एजिलिटी बोला जाता था, यानी चपलता या फुर्ती बोला जाता था। उसी का आधुनिक यानी मॉडर्न युग में नाम हो गया है Coordination Ability यानी समन्वय योग्यता। दोस्तों, जैसा कि आप वॉलीबॉल खेल रहे हैं, उधर से बॉल आ रहा है, आपको ये सामंजस्य स्थापित करना होगा कि वो किधर से आ रहा है और कितने एंगल पर हमको मारना है। ये आपको अपने हाथ, पैर या दिमाग से, आंखों से सामंजस्य स्थापित करना होगा। यही आपका कोऑर्डिनेशन है, Coordination Ability है। यानी समन्वय योग्यता जो होता है वो हमारे केंद्रीय स्नायु संस्थान, सेंट्रल नर्वस सिस्टम की क्रिया के आधार पर काम करता है। यानी कि जो हमारे दिमाग से कम से कम समय में हम कैसे एक्शन लेते हैं, कैसे सोचते हैं और उस पर कैसे प्रतिक्रिया करते हैं सामंजस्य बैठा के, यही आपका कोऑर्डिनेशन है, समन्वय योग्यता है। यह हम अपने दिमाग से कंट्रोल करते हैं। तो ये हमारा किस पे निर्भर करता है? सेंट्रल नर्वस सिस्टम सीएनएस से निर्भर करता है। दोस्तों, ये सात प्रकार का होता है। इसके लिए आपको याद करने का ट्रिक है A B C D R R O. ये आप याद कर लीजिए, आपको सातों प्रकार याद हो जाएंगे। इसका ट्रिक क्या है? A B C D R R O. यानी ए से आपका हो गया एडप्टेशन एबिलिटी यानी अनुकूलन योग्यता, दूसरा बैलेंस एबिलिटी, तीसरा है क्यूपलिंग एबिलिटी युग्मन योग्यता, चौथा है आपका डिफ्रेंसिएशन एबिलिटी पृथक्करण योग्यता, एंड नेक्स्ट है रिदमिक एबिलिटी तालमेल योग्यता, नेक्स्ट है रिएक्शन एबिलिटी यानी प्रतिक्रिया योग्यता। लास्ट है यानी सेवेंथ नंबर पे है आपका ओरिएंटेशन एबिलिटी, निर्धारण योग्यता। ये सात प्रकार होते हैं आपके कोऑर्डिनेशन के। अब इन सातों प्रकार के बारे में एक एक करके डिटेल में समझेंगे, क्योंकि बिना डिटेल में समझे, अंदर तक समझे आप क्वेश्चन का सही आंसर नहीं दे सकते हैं। तो इस चीज को समझना वेरी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले समझते हैं एडाप्टेशन एबिलिटी क्या होता है। एडाप्टेशन एबिलिटी यानी कि अनुकूलन योग्यता, यानी कि कोई परिस्थिति बदल रही है, सिचुएशंस बदल रहे हैं, उसमें हम कैसे अपने को सामंजस्य बैठाएंगे, यही आपका एडाप्टेशन एबिलिटी यानी अनुकूलन योग्यता है। जैसे कि बदलती हुई परिस्थितियों के अनुसार खिलाड़ी की गतिविधियों में प्रभावशाली रूप में परिवर्तन करती है। अब बदलती हुई परिस्थितियों के अनुसार जो भी परिस्थिति एकाएक चेंज हुआ उसके साथ हम ऑब्जर्व कर लेते हैं, उसके साथ हम कॉम्बिनेशन बैठा लेते हैं, अनुकूलन कर लेते हैं और उसके साथ हम भी परिवर्तित हो जाते हैं। यही हमारा क्या होता है, एडाप्टेशन एबिलिटी, अनुकूलन योग्यता। तो दोस्तों यहाँ पे ये क्वेश्चन भी आया था आपकी UPTGT में 2021 में। दोस्तों जब यहाँ पे आ जाएगा कि बदलती हुई परिस्थितियों में अपने को चेंज करना या अनुकूलित करना उसके अनुसार, ये आपका एडाप्टेशन एबिलिटी हो जाएगा, अनुकूलन योग्यता हो जाएगा। इसको विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा। अब परिवर्तन आपका परिस्थितियों में परिवर्तन तो अचानक हो सकता है या इच्छा अनुसार हो सकता है, और जो कि पूर्व निर्धारित नहीं होता है, जो भी पूर्वानुमानित नहीं होता है, आप अनुमान नहीं लगा सकते हैं कि परिस्थिति में बदलाव क्या होगा, ठीक है। तो ये पूर्वानुमानित नहीं होता है। तो बदलती हुई परिस्थितियों के अनुसार खिलाड़ी अपने में जो भी सामंजस्य या परिवर्तन लाता है गतिविधियों में, वही आपका एडाप्टेशन एबिलिटी हो गया। नेक्स्ट है बैलेंस एबिलिटी, संतुलन योग्यता। बैलेंस एबिलिटी में क्या होता है कि वह योग्यता जो हमारे जो भी शरीर की गतिविधि है, शरीर के विभिन्न भागों का, जो हमारे अंगों का, चाहे स्टैटिक रूप से हो चाहे डायनामिक रूप से हो, या जो स्थिर अवस्था में हो या गतिशील अवस्था में हो, उसको बनाए रखती है, उस संतुलन को यानी बैलेंस को बनाए रखती है, वही आपका बैलेंस एबिलिटी हुआ। तो ध्यान से समझिएगा, बस अंदर तक आपको समझने की जरूरत है, क्योंकि इसमें क्वेश्चंस डायरेक्ट नहीं पूछते हैं कि Coordination ability कितने प्रकार का होता है, वो अंदर से पूछेगा कि एडाप्टेशन एबिलिटी क्या है, या सीधे कहेगा कि वह योग्यता जो शरीर के विभिन्न स्थितिक एंड डायनामिक अवस्था में बनाए रखे, तो वो क्या होता है, तो बैलेंस एबिलिटी। दोस्तों जैसा कि सुने होंगे हमारे कान में एक द्रव होता है जिसका नाम है एंडोलिम्फ, जो हमारे शरीर को बैलेंस करने में बहुत मदद करता है।
तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि हमारे शरीर में कौन सा ऐसा फ्लूइड है या द्रव है जो बॉडी को बैलेंस में रखता है, तो कौन सा है? एंडोलिम्फ। जैसे कि आप बैलेंसिंग बीम पे खड़े हो रहे हैं, पैरेलल बार पे खड़े हो रहे हैं, तो उसमें स्टैटिक एंड डायनामिक रूप से कैसे आपको बैलेंस में रहना है, ये आपके बैलेंस एबिलिटी क्षमता पर निर्भर करता है। नेक्स्ट है क्यूपलिंग एबिलिटी, यानी युग्मन यानी संयोजन योग्यता, युग्मन यानी जोड़ना, ठीक है, यानी कि जो हमारे शरीर के जो विभिन्न अंग हैं उन सबको आपस में तालमेल कैसे बैठाया जाए किसी कार्य को करते समय। तो वह योग्यता जो खेल क्रियाओं को प्रभावशाली ढंग से क्रियान्वित करने के लिए शरीर के विभिन्न अंगों का आपस में तालमेल बनाती है। जैसे कि फुटबॉल के में गेंद को नियंत्रण में लाने के लिए हम क्या करेंगे, अपने दिमाग, अपने पैर, अपने हाथ को एक साथ समन्वित करेंगे, तभी वो अच्छे ढंग से कंट्रोल में हो सकेगा। तो ये आपका हो गया युग्मन संयोजन योग्यता यानी क्यूपलिंग एबिलिटी। नेक्स्ट है डिफ्रेंसिएशन एबिलिटी, पृथक्करण योग्यता, यानी कि एक को एक दूसरे से डिफरेंट करना कि कौन पहला स्थान पे है, कौन दूसरा स्थान पे है, कौन सर्वश्रेष्ठ है, कौन उससे कुछ नीचे है, किसमें क्या सुधार करने की आवश्यकता है। तो ये डिफरेंशिएशन एबिलिटी, जब तक डिफरेंशिएशन नहीं होगा तब तक किसी की योग्यता का पता नहीं चलता है। तो वह योग्यता जो एक व्यक्ति शारीरिक गतिविधियों तथा गतिविधियों की अवस्था में अच्छे तालमेल की वजह से उच्च शिखर तक पहुंचता है, वही आपका डिफ्रेंसिएशन योग्यता होता है। नेक्स्ट है रिदमिक एबिलिटी यानी तालमेल योग्यता। रिदमिक यानी कि जिसमें आप एक लय, एक लय के अनुसार कार्य करते हैं, यानी कि एक किसी ध्वनि को या बाहरी गतिविधि को देखकर उसके अनुसार आप अपनी परिस्थिति को, अपनी क्रिया को करते हैं, वही आपका रिदमिक एबिलिटी हो जाता है। जैसे कि आप किसी ध्वनि को सुनकर उसके अनुसार आप एक्टिविटी कर रहे हैं, वो आपका रिदमिक एबिलिटी हो गया। जैसे कि वह योग्यता जो किसी गामक क्रियाओं में बाह्य गतिविधि के लय को या आवाज को या ध्वनि सुनकर उसको ग्रहण करके अपनी क्रिया को संपन्न करते हैं, उसके अनुसार रिएक्शन करते हैं, वही आपका हो गया रिदमिक एबिलिटी। जैसे कि स्केटिंग में, जैसे कि जिम्नास्टिक में खिलाड़ी जो है म्यूजिक के आधार पर अपनी गतिविधि को करता है, ठीक है, ये आपका हो गया रिदमिक एबिलिटी। तो यही डिफरेंट आपको समझना है, कहीं भी म्यूजिक शब्द आ गया वहां पे आप तुरंत जाएंगे रिदमिक एबिलिटी के ऊपर, ठीक है। नेक्स्ट है आपका रिएक्शन एबिलिटी यानी प्रतिक्रिया योग्यता, यानी कि किसी यह योग्यता ऐसा होता है जो किसी संकेत पर या इशारा पर उसको शीघ्र से शीघ्र कम से कम समय में उसको ग्रहण करके उस पर प्रतिक्रिया करना ही हमारा रिएक्शन एबिलिटी यानी प्रतिक्रिया योग्यता होता है। जैसे कि हंड्रेड मीटर दौड़ हो गया, टू हंड्रेड मीटर दौड़ हो गया, इस सब के स्टार्ट में जो गन फायर होता है उसको सुनते ही हम तुरंत रिएक्शन करेंगे, तुरंत दौड़ना स्टार्ट कर देंगे, तुरंत हमारे बॉडी में हलचल होता है और धावक जो होता है एकदम से तुरंत दौड़ना स्टार्ट कर देता है। यही आपका आप हो गया रिएक्शन एबिलिटी, यानी जहाँ पे संकेत और इशारा शब्द आ जाए इसके अनुसार तुरंत प्रतिक्रिया करना, ये शब्द आ जाए आपको तुरंत चले जाना है रिएक्शन एबिलिटी में।
नेक्स्ट है ओरिएंटेशन एबिलिटी यानी निर्धारण योग्यता। ओरिएंटेशन एबिलिटी निर्धारण योग्यता यानी स्वयं के साथ सामंजस्य, यानी समय एवं स्थान की स्थिति के अनुसार खिलाड़ी स्वयं के साथ सामंजस्य स्थापित करता है, वहां पे ओरिएंटेशन एबिलिटी होता है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं बताई थी एडाप्टेशन एबिलिटी और ओरिएंटेशन एबिलिटी में दोनों में क्या डिफरेंट है, इसको आपको समझना आवश्यक है। जैसे कि मैं बताई थी कि जो हमारा एडाप्टेशन एबिलिटी है वो बदलती हुई परिस्थिति के अनुसार इंसान को उसमें सामंजस्य स्थापित करना होता है, उसमें परिवर्तन लाना होता है। जबकि आपकी ओरिएंटेशन एबिलिटी में क्या होता है कि समय और स्थान की स्थिति के अनुसार खिलाड़ी को स्वयं के साथ सामंजस्य, यहाँ पे स्वयं के साथ सामंजस्य स्थापित करना है, ये आपका ओरिएंटेशन एबिलिटी हो गया, निर्धारण योग्यता हो, यानी स्वयं के साथ ये निर्धारण करना है कि इस समय या इस स्थान या इस परिस्थिति के अनुसार हमको कैसा सामंजस्य करना चाहिए, ये स्वयं के साथ हम स्वयं निर्धारित करते हैं। यहाँ पे समय एवं स्थान की स्थिति के अनुसार खिलाड़ी स्वयं के साथ सामंजस्य स्थापित करता है, ओरिएंटेशन एबिलिटी हो गया। जबकि एडाप्टेशन में क्या होता है कि बदलती हुई परिस्थिति का नाम हमेशा आएगा, बदलती हुई परिस्थिति के अनुसार सामंजस्य स्थापित करना एडाप्टेशन हुआ। जबकि समय और स्थान की स्थिति के अनुसार खिलाड़ी स्वयं के साथ सामंजस्य स्थापित करता है, वहां पे ओरिएंटेशन एबिलिटी या निर्धारण योग्यता हो गया। जैसे कि खेल मैदान, उपकरण और गति करती हुई वस्तु आदि के लिए यह समझना कि यहाँ पर गामक क्रिया, गति, स्थिति आदि का किस प्रकार नियंत्रण या नियमन होगा, यहाँ पे आपका निर्धारण योग्यता होगा। दोस्तों, समन्वय योग्यता का हम विकास कैसे कर सकते हैं? सबसे पहले तो इसके विभिन्न अभ्यास को सिद्धांत तथा शारीरिक व्यायाम के सैद्धांतिक साधनों पर आधारित विधि को हम समझेंगे कि क्या होता है, कैसे होता है। सामान्य विशेष व्यायामों के उपयोग करना सीखेंगे हैं, और खेल गतियों को सही तथा ध्यानपूर्वक संपादन करना सीखेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। अतिरिक्त साधनों का उपयोग, गामक चेतना अंगों को सुधार करना, उसमें सुधार करने के बाद आप प्रैक्टिस जितना ही करेंगे उतना आप में सुधार होगा। व्यायाम में परिवर्तन कर करके, एक ही चीज को बार बार नहीं, परिवर्तन चेंज कर करके हम व्यायाम करेंगे, उसमें देखेंगे कि हम इसमें अपना कॉम्बिनेशन बैठा पा रहे हैं कि नहीं। समन्वय की जटिलता में क्रमबद्ध वृद्धि करते जाएंगे। जितने भी आप जितने ही प्रैक्टिस करेंगे दोस्तों, जैसा कि कहा गया है, practice make a man perfect, यानी अभ्यास ही इंसान को महान बना सकता है, पूर्ण बना सकता है। तो दोस्तों ये था आपका Coordination ability के बारे में, जो कि मैं समझती हूँ कि आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। और इस संबंध में जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा आपको बहुत आसानी से उस क्वेश्चन को आंसर आ जाएगा।
तो दोस्तों ये था आपका Sports Training के कंपोनेंट्स के पांचों पार्ट आज समाप्त हो गए। और पांचों पार्ट में से मुझे आशा है कि कोई भी पार्ट आप देखेंगे उसके बाद ऐसा हो नहीं सकता कि आप किसी क्वेश्चन का आंसर न दे सके। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो दोस्तों। एंड नेक्स्ट अभी बहुत सारे Sports Training के अंतर्गत बहुत सारे पार्ट्स आते हैं जिसमें आपका अभी पीरियडाइजेशन बचा है, ट्रेनिंग साइकिल बचा है, ओवरलोड क्या होता है, डेंसिटी क्या होता है, भार तथा अनुकूलन क्या होता है, सुपर कंपनसेशन क्या हो जाता है, एक्लिमेटाइजेशन क्या होता है, इस सब के बारे में अभी वीडियो लाना बाकी है दोस्तों। तो आप बस ध्यानपूर्वक इस चैनल पे बने रहिए, आपका सभी टॉपिक्स अच्छे ढंग से क्लियर होगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए। एंड आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके सबसे पहले मिलता रहे। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।